Hello everyone, welcome to Sunya IAS. नमस्कार, आप सभी लोगों का शून्य आईएएस में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप लोगों को पता है, यहाँ पर हम MPPSC exam को टारगेट करते हुए एमपीजी के सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। और आज का जो टॉपिक है, आज हम पढ़ेंगे Literary Personality of Madhya Pradesh। ठीक है, literary personality of Madhya Pradesh. Basically अगर सिंपल शब्दों में बात करें तो आज की क्लास में हमें Madhya Pradesh के जो इंपॉर्टेंट पोइट्स हैं उनके बारे में पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट कवि हैं। ठीक है, और दूसरा टास्क हमारा क्या रहेगा कि उनकी कौन-कौन सी बुक्स हैं, ठीक है, या उनके कौन-कौन से वर्क थे, कौन-कौन सी रचनाएं थी। ठीक है, तो इन दो पॉइंट्स पर आज की हमारी ये क्लास होने वाली है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं कि आखिर जो पोइट्स हैं उनका संबंध या उनका रिलेशन किस जिले से है, उन्होंने कौन-कौन सी बुक्स लिखी हैं या कौन-कौन सी कविताएं लिखी हैं। ठीक है, तो चलिए फिर बिना विलंब किए हुए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो देखिए, क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ पर जो पोइट्स पढ़ रहे हैं, लिटरेरी पर्सनालिटीज पढ़ रहे हैं, वो एंशिएंट, मिडाइवल और मॉडर्न इस तरीके से डिवाइड करके पढ़ेंगे। ठीक है, तो अगर बात करते हैं एंशिएंट इंडिया की, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक ही हमारे जो कवि हैं, जो पोइट्स हैं, वो हमारे दिमाग में आते हैं और उनका नाम है महाकवि कालिदास। क्या बोलते हैं उन्हें? महाकवि कालिदास। देखिए, इनके जन्म के बारे में तो ज्यादा कुछ Information नहीं है हमारे पास, केवल एक चीज हमें पता है कि he was the, he was one of the jewels in the court of Raja Vikramaditya. ठीक है, तो उज्जैन के जो राजा हुआ करते थे, ठीक है, उनका नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय। क्या नाम हुआ करता था? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। इनके कोर्ट में टोटल कितने रत्न हुआ करते थे? नाइन, नाइन ज्वेल्स बोलते थे। ठीक है, तो नौ रत्नों में से एक कौन थे? महाकवि कालिदास। ठीक है, बातें क्लियर है क्या? इनकी जो वाइफ थी, उनकी वाइफ का नाम था विद्योत्तमा। ये बहुत पढ़ी लिखी थी। ठीक है, तो महाकवि कालिदास की जो वाइफ थी, जो पत्नी थी, वो कौन थी? विद्योत्तमा। और महाकवि कालिदास कौन थे? Was one of the jewels in the court of Ujjain ruler Chandragupta second द्वितीय। ठीक है, जिन्हें टाइटल क्या लिया हुआ था उन्होंने? विक्रमादित्य। ठीक है, अब जो कालिदास हैं वो किस लैंग्वेज के पोइट्स थे, कवि थे? संस्कृत भाषा। किसके थे? संस्कृत। ठीक है, been provided with the title of कवि कुल गुरु और कवि शिरोमणि। बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, किस इंडियन पोइट को, ठीक है, किस भारतीय कवि को कवि कुल गुरु या कवि शिरोमणि का टाइटल दिया गया? आपका आंसर होना चाहिए सर महाकवि कालिदास। ठीक है, अब ये जो कालिदास के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हो गया कि कालिदास राजा विक्रमादित्य के दरबार में से नौ रत्नों में से एक थे, ठीक है। दूसरा, इनकी पत्नी का नाम था विद्योत्तमा, ठीक है। इन्हें क्या बोला जाता है? भारत का शेक्सपियर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? शेक्सपियर ऑफ इंडिया बोला जाता है। अब कालिदास ने टोटल कितनी बुक्स लिखी हैं? 41। कितनी है? 41। हमें पूरी की पूरी नहीं याद रखना, उनमें से जो सात प्रोमिनेंट हैं या एमिनेंट हैं, विश्व प्रसिद्ध हैं, सात हैं। कौन कौन सी हैं? जिसमें से दो इपिक हैं, दो इपिक पोएम्स हैं और तीन ड्रामा हैं, ठीक है। बहुत ही डिटेल से समझना है। अब ये जो सात है ना, वो आपको याद होना चाहिए। कौन कौन से? रघुवंशम और कुमार संभवम। ध्यान से समझेंगे, रघुवंशम और कुमार संभवम, ठीक है। ड्रामा, नाटक कौन कौन से हैं? अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीय और मालविकाग्नि मित्र। अभी मैं एक एक करके सभी चीजें बताऊंगा, ठीक है। अगर बात करें पोइट्री की, तो ऋतु संहार और मेघदूत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कौन कौन सी रचनाएं हो गई कालिदास की? रघुवंशम, कुमार संभवम। अगर बात करें ड्रामा की, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीय और मालविकाग्नि मित्र, ठीक है। MP government established Kalidas award in 1980 और कालिदास अवार्ड की जो प्राइज मनी है वो कितनी है? 2 लाख। कितनी है? 2 लाख रुपए। और कालिदास एकेडमी कहां पर है? उज्जैन में, ठीक है। इस चीज को आप लोग नोट करेंगे, फिर मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट बातें भी बताने वाला हूं जो यहां से प्रीलिम्स में पूछे जाने की पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और हम नोट करेंगे सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे तीन ड्रामा कौन कौन से हैं कालिदास के? अभिज्ञान शाकुंतलम, क्या नाम है? अभिज्ञान शाकुंतलम। दूसरा कौन सा है? मालविकाग्निमित्र, मालविकाग्नि मित्र। और तीसरा कौन सा है? विक्रमोर्वशीय, ठीक है। अब इनका जो कंटेंट है वो कई बार पेपर में पूछा जाता है। जैसे जो अभिज्ञान शाकुंतलम ड्रामा है वो बेसिकली एक किंग हुआ करते थे, उनका नाम था दुष्यंत, और उनकी जो गर्लफ्रेंड थी, बोल सकते हैं उनकी जो प्रेमिका थी, उनका नाम क्या था? शकुंतला।
तो we can say that the love story of King Dushyant and Shakuntala has been mentioned in Abhijnan Shakuntala drama written by Kalidas. ठीक है, तो मालविका अग्निमित्र की बात करते हैं। Malvika and Agnimitra. So here Agnimitra is important. Why? Because Agnimitra is belongs to Shunga dynasty. Shunga dynasty. Clear है क्या? यहां पर यह प्रश्न पूछा जाता है, the hero of Malavikagnimitra which is Agnimitra belongs to which dynasty? Shunga dynasty. ठीक है, विक्रमोर्वशी आपको ही पता है, एक किंग थे विक्रम और उनकी जो प्रेमिका थी उनका नाम था Urvashi. So love story of Vikramo and Urvashi is mentioned by the Kalidas in Vikramorvashi. तो तीनों ड्रामा का जो कंटेंट है वो आप लोग नोट करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अब दूसरी चीज यहां पे नोट करेंगे, चलिए, कि जो कालिदास के रघुवंशम है, रघुवंशम का जो कंटेंट है, वैसे तो बहुत बड़ा कंटेंट है, पर हम यहां पर उस कंटेंट की बात कर रहे हैं जो MPPSC exam में पूछे जाने की पॉसिबिलिटीज है। तो देखिए जो रघुवंशम है, रघुवंशम में आफ्टर राम्स, जब भगवान राम के बाद का जो लिगेसी है उसके बारे में रघुवंशम में बताया गया है। और अकॉर्डिंग टू रघुवंशम जो दशार्ण है, दशार्ण मतलब विदिशा, और जो कौशल है, कौशल मतलब जो जबलपुर के आसपास वाला क्षेत्र है महाकौशल, दशार्ण और कौशल, यहां पर किसका शासन हुआ करता था? कुश का। कुश कौन थे? भगवान राम के बेटे। और दशार्ण में किसका हुआ करता था? शत्रुघाती। शत्रुघ्न के बेटे का नाम था शत्रुघाती। क्या बातें क्लियर है क्या? तो रघुवंशम में यह बात लिखी हुई है कि सर Madhya Pradesh में जो विदिशा है ना, वहां पर कभी शत्रुघाती शासन किया करते थे, और जो जबलपुर और आसपास वाला जो क्षेत्र है वहां पर कौन शासन किया करते थे? कुश। नोट करेंगे सभी लोग। अब जो तीसरा कंटेंट है और इंपॉर्टेंट है, कुमार संभवम। कुमार संभवम, कुमार संभवम। तो देखिए जो कुमार संभवम है उसका कंटेंट थोड़ा सा कहानी फॉर्म में है। इसमें कौन-कौन सी बातें बताई गई हैं महाकवि कालिदास के द्वारा। सबसे पहली बात कि लॉर्ड शिवाज मैरिज, भगवान शिव की शादी का वर्णन किया गया है, ठीक है। उसके बाद लॉर्ड कार्तिकेय बर्थ, ठीक है, कार्तिकेय का जन्म। और आपको ही पता है कि जो कार्तिकेय का जन्म हुआ था वो किसके लिए हुआ था? ताड़कासुर का जो वध, ताड़कासुर, ठीक है, असैसिनेशन। बातें क्लियर है क्या? तो इस कुमार संभवम में कौन-कौन सी बातें बताई गई हैं? भगवान शिव की शादी होगी पार्वती जी से, दूसरा कार्तिकेय भगवान का जन्म होगा और ताड़कासुर का वध होगा। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना बनती है एमपीपीएससी में कि कार्तिकेय का जो जन्म है वो कालिदास के द्वारा लिखी गई किस किताब में वर्णित है? तो आपका आंसर होना चाहिए सर कुमार संभवम, ठीक है। तो I hope ये सभी बातें क्लियर होंगी। चलिए आगे बढ़ेंगे, आप देखेंगे भर्तृहरि। अगले जो हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो कौन है? भर्तृहरि। देखिए ये जो भर्तृहरि है इनका ओरिजिनल नेम क्या माना जाता है? रामगुप्त। क्या माना जाता है? रामगुप्त। एक्चुअली में रामगुप्त चंद्रगुप्त जो द्वितीय विक्रमादित्य थे उनके बड़े भाई थे। होता यह है कि रामगुप्त जब शासक थे उज्जैन के तो रुद्र सिंह करके एक हुनाज रूलर थे, उन्होंने अटैक किया और रामगुप्त की जो वाइफ है उन्हें अपने यहाँ पर रख लिया बंदी बना के और रामगुप्त को भगा दिया। इस बात की जब खबर चंद्रगुप्त द्वितीय को लगती है तो चंद्रगुप्त द्वितीय हुनाज शासक जो रुद्र सिंह है उनको मारते हैं और अपनी जो भाभी हैं उन्हें फ्री करते हैं और रामगुप्त को भगा देते हैं, बोले तुम शासक बनने लायक नहीं हो। और रामगुप्त ठीक है कहां चले जाते हैं? चुनार, मिर्जापुर। चुनार कहां पर है? मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। और यहां पर वो संन्यास धारण कर लेते हैं, ठीक है। कौन? भर्तृहरि, ठीक है। बातें क्लियर है क्या? चलिए, तो उनकी जो कर्मस्थली क्या है? चुनार है, ठीक है। He was the elder brother of Ujjain ruler Vikramaditya. इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? श्रृंगार शतक, वैराग्य शतक और नीति शतक। तो एक ट्रिक दिमाग में बैठा के रखना है कि ये जो भर्तृहरि साहब थे, जो रामगुप्त साहब थे, ठीक है, इन्हें शतक मारने का बड़ा शौक था। श्रृंगार शतक, नीति शतक और वैराग्य शतक, ठीक है। चलिए, भर्तृहरि की गुफाएं कहां पर हैं? उज्जैन में। नोट करेंगे सभी लोग।
चलिए आगे बढ़ेंगे, अब देखेंगे भवभूति। देखिए जो भवभूति है ना, वो कालिदास के बाद, कालिदास के बाद संस्कृत लैंग्वेज के बहुत बड़े कवि थे और इनका ओरिजिनल नेम क्या था? श्रीकांत। भवभूति साहब का ओरिजिनल नेम क्या था? श्रीकांत। बातें क्लियर हैं? इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? इनकी रचनाएं हैं मालती माधव, महावीर चरित्र और उत्तर रामचरित। बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। मालती माधव, महावीर चरित और उत्तर रामचरित, ठीक है। अब देखिए ये जो भवभूति है ना, इनकी जो बोल सकते हैं फिलॉसफी है, भवभूति की जो फिलॉसफी है ना वो बहुत अच्छी है। तो इनकी फिलॉसफी की वजह से इन्हें हम क्या बोलते हैं, जैसे कालिदास को हम शेक्सपियर बोलते हैं, भारत के शेक्सपियर हैं, वैसे ही भवभूति को क्या बोलते हैं? अंबाके। क्या बोलते हैं? अंबाके। और भारत का John Milton, John Milton of India. बातें क्लियर है क्या? तो इंडिया का जॉन मिल्टन किसे बोलते हैं? भवभूति। अंबाके किसे बोलते हैं? भवभूति, ठीक है। और इनकी जो क्रिएशंस हैं, इनकी जो रचनाएं हैं, मालती माधव, महावीर चरित और उत्तर रामचरित। सभी लोग नोट करेंगे। <coughs> सॉरी, चलिए आगे बढ़ेंगे और अब देखेंगे केशवदास। देखिए केशवदास बहुत ही खतरनाक कवि थे, ठीक है। इनका जन्म 1515 में हुआ, ओरछा निवाड़ी Madhya Pradesh में हुआ, ठीक है। केशव जी थे किसके कोर्ट पोइट हुआ करते थे? इंद्रजीत सिंह बुंदेला। ओरछा के शासक कौन थे? इंद्रजीत सिंह बुंदेला, इंपॉर्टेंट है। Keshav is considered as the first poet and Acharya of Ritikal. ये जो रीति है ना, रीति का मतलब क्या होती है? कल्चर होता है। इसके पहले तक कोई कल्चर नहीं हुआ करता था हमारे इंडियन पोइट्री में। तो ये रीति काल शुरू करने वाले पहले कवि कौन थे? केशवदास, ठीक है। इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, जहांगीर जस चंद्रिका, नखशिख और रतन, बावरी और विज्ञान गीता। ये सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां से कौन कौन से प्रश्न बनने की संभावना है? केशवदास का जन्म कहां हुआ या इनका रिलेशन Madhya Pradesh में किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ओरछा से है। Who patronised Keshav? Indrajit Singh Bundela, ठीक है। Who was the first poet of Ritikal?
केशवदास, ठीक है। इनकी रचनाओं से संबंधित पूछा जा सकता है कि इनकी कौन-कौन सी क्रिएशंस हैं, तो रामचंद्रिका, कविप्रिया, रसिकप्रिया, जहांगीर जस चंद्रिका, नख सिंह, रतन बावरी और विज्ञान गीता। आगे बात करते हैं प्यारेलाल। देखिए प्यारेलाल ओरिजिनल नेम था, वैसे इनका नाम है पद्माकर, ठीक है। पद्माकर का जन्म कहां पे हुआ? सागर, और कब हुआ? 1773। ये याद रखेंगे कि जिस व्यक्ति का संबंध, थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे, जिस भी यहां पर पर्सनालिटी का संबंध या रिलेशन जिस जगह से होगा, उनके नाम पर जो हम समारोह मनाते हैं, जो फेस्टिवल मनाते हैं, वो वहीं पर होगा। जैसे कालिदास समारोह, ठीक है, कालिदास समारोह कहां पर होगा? उज्जैन में। पद्माकर समारोह कहां होगा? सागर में होगा। केशव समारोह कहां पर होगा? ओरछा में होगा। बातें क्लियर है क्या? तो आगे चल के जब आपसे ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे कि ये समारोह कहां पर होगा, तब ये काम में आएंगी चीजें, ठीक है। सो बर्थ प्लेस हमें याद करने की कोशिश करना है। चलिए अब देखिए, he was also a great poet of Ritikal. रीतिकाल के ही एक प्रमुख कवियों में से एक कौन थे? पद्माकर। नोट करेंगे कि इनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं? जगत विनोद, गंगा लहरी, प्रबोध पचासा, राम रसायन और अलीजाह प्रकाश। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझेंगे। देखिए जगत विनोद इन्होंने किसके लिए लिखा था? अ, जयपुर के राजा कौन थे? जगत सिंह। जयपुर के राजा कौन हुआ करते थे? जगत सिंह। तो उनको खुश करने के लिए एक किताब लिख दी, जगत विनोद। नोट करेंगे सभी लोग। और दूसरा है अलीजाह प्रकाश। ये अलीजाह प्रकाश किसके दरबार में लिखी गई थी? तो लिखेंगे दौलत राव सिंधिया। दौलत राव सिंधिया, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। पद्माकर ने अलीजाह प्रकाश की जो रचना है वो किसके दरबार में किया है? In whose court did Padmakar has written Alijah Prakash? तो आपका आंसर होगा सर दौलत राव सिंधिया। ये दौलत राव सिंधिया और भी चीजों के लिए इंपॉर्टेंट है, हालांकि आगे भी बताऊंगा, फिर भी अभी यहां पे बता दे रहा हूं कि पहले जो सिंधियाज की कैपिटल हुआ करती थी वो उज्जैन थी। क्या हुआ करती थी? उज्जैन। वर्तमान में कहां पर है? ग्वालियर। तो उज्जैन से ग्वालियर ले जाने का जो क्रेडिट है वो किसको जाता है? दौलत राव सिंधिया को जाता है, ठीक है। तो who shifted capital from Ujjain to Gwalior? Daulat Rao Scindia. In whose court Padmakar had written Alijah Prakash. चलिए आगे बढ़ेंगे।
और अब देखेंगे बाण भट्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> बाण भट्ट, ठीक है, जैसे ही आप बाण भट्ट बात करते हैं तो आपको दो चीजें याद आती हैं, एक तो कादम्बरी, ठीक है, हर्षचरित, ठीक है, और दूसरे हर्षवर्धन। ये वही हर्षवर्धन है, बहुत दानवीर थे, ठीक है, और वर्धन डायनेस्टीज के थे या पुष्यभूति डायनेस्टी के थे हर्षवर्धन। इनके कोर्ट पोइट कौन हुआ करते थे? बाणभट्ट। बाणभट्ट ने मुख्य रूप से तीन क्रिएशंस लिखी, तीन पुस्तकें लिखी। कौन कौन सी थी? हर्षचरित, कादम्बरी और मुकुट तंडिक तक, ठीक है, मुकुट तांडिक तक, ठीक है। अब देखिए अगर बात करें हर्षवर्धन की, तो हर्ष अपने आप में भी एक कवि थे। जो रूलर थे ना हर्ष, वो अपने आप में एक कवि थे। इन्होंने भी बहुत सी पुस्तकें लिखी हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका, ठीक है। तो ये तीनों क्रिएशंस किसकी हैं? हर्षवर्धन की। और ये तीनों किसकी हैं? हर्षचरित, कादम्बरी और मुकुट तांडिक तक बाण भट्ट की, ठीक है। आगे लिखेंगे भूषण। इनका जन्म कहाँ हुआ? Kanpur, Uttar Pradesh. He was in the court of Shivaji, Aurangzeb, Bundela ruler Chhatrasal. तो ये जो कवि भूषण है ना, इनकी बेसिकली अगर बात किया जाए कर्मभूमि चित्रकूट रही है। और ठीक है, इन्हें जो भूषण की उपाधि है ना, वो चित्रकूट के राजा ने दिया था। चित्रकूट के राजा का नाम था ब्रजनाथ सिंह। क्या नाम था? ब्रजनाथ सिंह। तो इन्होंने भूषण को भूषण का टाइटल दिया था, ठीक है। इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? शिवराज भूषण, शिव भवानी, छत्रसाल दशक और सारांश की कहानी। बेसिकली जो कवि भूषण थे ना, इन्हें पहला पैट्रियाटिक पोइट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पहला पैट्रियाटिक पोइट, क्योंकि इनका काम हुआ करता था कि जैसे एक तरफ वो औरंगजेब की बुराई करते थे तो दूसरी तरफ शिवाजी की तारीफ करते थे, राजा छत्रसाल की तारीफ करते थे, ताकि उनके अंदर क्या हो, स्वाधीनता की भावना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब देखेंगे माखनलाल चतुर्वेदी। अब हम यहां पर मॉडर्न पोइट्स के बारे में पढ़ेंगे। माखनलाल चतुर्वेदी। देखिए माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी कहां पर हुआ? भाबई, होशंगाबाद। और अगर इनकी डेथ की बात करें तो 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ खंडवा। इसीलिए खंडवा में हम माखनलाल चतुर्वेदी समारोह मनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे पब्लिकेशन, इनकी जो न्यूज़पेपर है, तो during freedom struggle Makhanlal Chaturvedi ने कई न्यूज़पेपर भी एडिट किए। जैसे सबसे पहले प्रताप और प्रभा पब्लिश्ड फ्रॉम कानपुर। आगे देखेंगे कर्मवीर पब्लिश्ड फ्रॉम जबलपुर, ठीक है। नोट करेंगे सभी लोग।
प्रताप, प्रभा और कर्मवीर। ये डेली न्यूज़पेपर हुआ करते थे, जिसमें से कर्मवीर जो न्यूज़पेपर है वो कहां से पब्लिश होता था? जबलपुर से, ठीक है। He was awarded with the Padma Bhushan, Padma Vibhushan in 1968, but due to the difference, but due to the difference over making Hindi as a official language, he surrendered it. इसका मतलब क्या हुआ कि 1968 में उन्हें पद्म विभूषण मिला, पर वो चाहते थे कि हिंदी क्या हो, ऑफिशियल हमारी जो राष्ट्रभाषा हो, पर भारत की सरकार ने ऐसा किया नहीं, तो इन्होंने पद्म विभूषण को वापस कर दिया, ठीक है। ही इज फेमस एज एक भारतीय आत्मा, उन्हें हम क्या बोलते हैं? एन इंडियन सोल, ठीक है। He was arrested during non cooperation movement in 1921. When he was in Bilaspur jail, he has written Pushp की अभिलाषा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप बताएंगे सर 1921 में नॉन कोऑपरेशन जो मूवमेंट चल रहा था 1919 से शुरू हुआ, so he arrested and kept in a Bilaspur jail, तो उन्हें बिलासपुर जो है ना जेल में रखा गया। तब उन्होंने जेल के दौरान एक पुस्तक लिखी पुष्प की अभिलाषा, शायद आप लोगों ने सुना भी होगा कि चाय नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, ठीक है, मुझे तोड़ लेना बलमाली उस पथ पर तुम देना फेंक, ठीक ठीक है। तो इस तरह की ये जो पुष्प की अभिलाषा है वो कहां पर लिखा था माखनलाल चतुर्वेदी साहब ने? आप बताएंगे सर बिलासपुर जेल में। <clears throat> अब इनकी और भी रचनाएं हैं, हिम किरीटनी, हिम तरंगनी, माता, युगचरण, समर्पण, वेणु ले गूंजे धारा, बिजुरी काजल आज रही है, मरण ज्वार, दुमरा वलय, ठीक है। अब इनके ऐसे कौन कौन से हैं? साहित्य देवता, अमीर इरादे गरीब इरादे, पांव पे आओ। इनके ड्रामा कौन कौन से हैं? कृष्ण अर्जुन युद्ध। और स्टोरी कौन कौन सी है? कला का अनुवाद। सभी लोग नोट करेंगे, ये सभी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगर यहां तक किसी का कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़े। अब देखेंगे बालकृष्ण शर्मा नवीन साहब थे। देखिए बालकृष्ण शर्मा नवीन, इनका जो बर्थ है वो शाजापुर में हुआ 1897 और इनकी डेथ 1960 में हुआ। इपिक, इन्होंने एक महाकाव्य लिखा है उर्मिला, बहुत इंपॉर्टेंट है। उर्मिला के लेखक कौन है? बालकृष्ण शर्मा नवीन। और जो नियर इपिक है, नियर इपिक को हिंदी में बोलते हैं खंड काव्य, कि मतलब ये अपने आप में एक बड़ा महाकाव्य भी नहीं है और ना ही छोटा काव्य है, एक खंड काव्य है, ठीक है। कौन सा है? प्राणार्पण। इनकी कविताएं कौन कौन सी है? कुमकुम, काशी, रश्मि रेखा और अपलक। कौन कौन से एक बार ध्यान से समझेंगे, और कुछ लोग गलतियां भी करते हैं स्पेशली MPPSC exam में। सबसे पहले बताएंगे सर उर्मिला के लेखक कौन है? आपका आंसर होना चाहिए सर बालकृष्ण शर्मा नवीन। उर्मिला के लिए ही नहीं, बालकृष्ण शर्मा नवीन को साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था, ठीक है। दूसरा, इपिक क्या है? प्राणार्पण, ठीक है। और अगर बात करें पोइट्री की तो कौन कौन सी हैं? कुमकुम, काशी, रश्मि रेखा और अपलक। ध्यान से समझेंगे यहां पर, ठीक है, यहां पर ध्यान देने जैसा है, ये रश्मि रेखा है। और इसी तरह से एक मिलती जुलती बहुत फेमस महाकाव्य है, उसका नाम है रश्मि रथी। तो ध्यान देंगे, ये रश्मि रेखा है और इसके पोइट कौन है? बालकृष्ण शर्मा नवीन। और एक क्या है? रश्मि रथी है। जब नाश मनुज पर आता है सबसे पहले विवेक मर जाता है। और इसके लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर। तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। एक रश्मि रथी है, इसके लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर हैं। यहां पर क्या है? रश्मि रेखा है, ठीक है। ध्यान देंगे सभी लोग। आगे बढ़ते हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। सुभद्रा कुमारी चौहान के बारे में हर किसी ने सुना होगा, क्यों? क्योंकि खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, तो इन्हीं की लिखी हुई क्या है? कविता है। Subhadra Kumari Chauhan. She was also a freedom fighter in our Indian freedom struggle. तो इनका जन्म कब हुआ था? 1904। कहां पर हुआ? इलाहाबाद में। इनकी डेथ 1948 एक रोड एक्सीडेंट में हुई थी दिल्ली में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। She was married to Thakur Laxman Singh of Khandwa. Khandwa के एक ठाकुर थे लक्ष्मण सिंह, उनके साथ इनका विवाह हुआ था। पार्टिसिपेटेड इन झंडा सत्याग्रह इन 1923। आपको भी पता है कि झंडा सत्याग्रह हुआ था, ठीक है, मार्च 1923 में हुआ था। तो 1923 में जो झंडा सत्याग्रह हुआ उसमें सुभद्रा कुमारी चौहान और इनके जो पति हैं लक्ष्मण सिंह, इन्होंने इस सत्याग्रह को नागपुर से ऑपरेट किया था। क्यों? क्योंकि जबलपुर में जितने भी फ्रीडम फाइटर थे उन्हें जेल में भेज दिया गया। उस समय पे सुभद्रा कुमारी चौहान और इनके जो पति थे हस्बैंड लक्ष्मण सिंह, ये दोनों कहां जाते हैं? नागपुर, और इस झंडा सत्याग्रह को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। She has published Karmaveer along with Makhanlal Chaturvedi. अभी अभी मैंने बताया कि सर जो माखनलाल चतुर्वेदी हैं उन्होंने कर्मवीर जो न्यूज़पेपर है उसका जो प्रकाशन है वो कहां से शुरू किया था? जबलपुर से। उनका साथ किसने दिया था? आप बताएंगे सर सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। आगे देखते हैं इनकी जो रचनाएं हैं, मुकुल, त्रिधारा, उन मदनी, बिखरे मोती बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सीधे साधे चित्र, झांसी की रानी, वीरों का कैसा हो बसंत, सभा के खेल, जलियांवाला बाग, वीरों का कैसा हो बसंत, ठीक है। इसमें से इंपॉर्टेंट कौन कौन सी हैं, कोशिश करते हैं, ये दोनों हैं, मुकुल और त्रिधारा, बिखरे मोती, ठीक है, झांसी की रानी, वीरों का कैसा हो बसंत और सभा के खेल। पांच छह तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वैसे सभी याद करना है। चलिए अब देखेंगे गजानन माधव मुक्तिबोध। देखिए गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म 1917 में हुआ, कहां पर? श्योपुर, ठीक है। इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? चांद का मुंह टेढ़ा है, चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, काठ का सपना, सतह से उठता आदमी, ठीक है। और जो क्रिटिक हैं वो कौन सी है? कामायनी एक पूर्वाविचार और एक साहित्य की डायरी, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो गाजन गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कहां पर हुआ? श्योपुर में हुआ। इनकी कौन कौन सी रचनाएं हैं? चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, काठ का सपना और सतह से उठता आदमी, ठीक है। अगर बात करें क्रिटिक की तो कौन कौन सी हैं? कामायनी एक पूर्वाविचार और एक साहित्य की डायरी। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखेंगे भवानी प्रसाद मिश्र। कौन है? भवानी प्रसाद मिश्र। इनका जन्म कहां पर हुआ? 1913 होशंगाबाद। इनकी मृत्यु कहां पर हुई? 1972, ठीक है। इनकी रचनाएं गांधी पंचशती, गीत फरोश, सतपुरा के घने जंगल, सबसे ज्यादा एग्जाम में यही पूछा जाता है, सतपुरा के घने जंगल, बुनी हुई रस्सी, ये भी इंपॉर्टेंट है, और बुनी हुई रस्सी के लिए इन्हें क्या मिला है? साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। नोट करेंगे, ठीक है। भवानी प्रसाद मिश्र आगे चल के ये इंडियन पॉलिटिक्स में भी आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। हरिशंकर परसाई बहुत इंपॉर्टेंट, हरिशंकर परसाई, देखिए इनका जो जन्म है 1924 में हुआ, जामनी गांव होशंगाबाद में हुआ। ही पब्लिश्ड वसुधा एंड प्रहरी, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट करेंगे सभी लोग। कौन कौन से न्यूज़पेपर थे? वसुधा और प्रहरी जबलपुर से, ठीक है। वसुधा और प्रहरी, जैसे प्रताप और प्रभा कान कानपुर से माखनलाल चतुर्वेदी ने किया था, उसी तरीके से वसुधा और प्रहरी जो न्यूज़पेपर है ये कहां से पब्लिश होते थे? जबलपुर से। पब्लिशर कौन थे? हरिशंकर परसाई। इनकी रचनाएं देखेंगे, बिल्कुल हंसी वाले हैं। जो हरिशंकर परसाई थे ना, ये व्यंग वाले कवि थे, मतलब इनकी कविताएं का जो टाइटल है ना वही पढ़ के आपको हंसी सा फील होगा। याद करने की सिंपल सी ट्रिक है, ठीक है। आइए, रानी नागफनी की कहानी, ठीक है। दूसरा, तट की खोज, भूत के पांव पीछे, तब की बात और थी, पगडंडियों का जमाना, बेईमानी की परत, सदाचार का ताबीज, शिकायत मुझे भी है, हंसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिरे, ठीक है। इनकी जो सटायर है, वैष्णव की फिसलन, बोलती रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, तीन सयाने और निठल्लों की डायरी, ठीक है। ध्यान से पढ़ेंगे और मैं आपको बता दूं कम से कम पंद्रह बीस बार, तीस बार, चालीस बार, पचास बार, इतनी बार पढ़िए ना कि ये याद हो जाए, ठीक है। क्योंकि प्रीलिम्स में तो डायरेक्टली पूछा जाएगा कि ये किसकी रचना है या इनकी कौन सी रचना है, पर मेंस में क्या पूछा जाएगा, इनकी कोई तीन रचनाएं लिखें, ठीक है, कि write the three creations of Harishankar Parsai, तो वहां पर ऐसे आपका काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब देखेंगे शरद जोशी और मुल्ला रामू जी। देखिए शरद जोशी का जन्म 1931 में उज्जैन में हुआ। ये भी एक तरह से बेसिकली सटायर पोइट थे, व्यंग्यात्मक कवि थे, व्यंग मारते थे। इनकी रचनाएं देखिएगा, जीप पर सवार इल्लियां बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार पेपर में भी पूछा गया है। जीप पर सवार इल्लियां, राह किनारे बैठ, फिर किसी बहाने, दूसरी सतह, पिछले दिनों यथासंभव, अंधों का हाथी, एक था गधा, मैं और केवल मैं, परिक्रमा तिलिस्म, ठीक है। ये जो तिलिस्म है ये भी पेपर में पूछा गया है, ठीक है। तो कौन कौन सी रचनाएं हैं? जीप पर सवार इल्लियां, राह किनारे बैठ, फिर किसी बहाने, दूसरी सतह पिछले दिनों, यथासंभव, अंधों का हाथी, एक था गधा, मैं और केवल मैं, परिक्रमा और तिलिस्म, ठीक है, डन है। चलिए आगे देखें मुल्ला रामू जी, बहुत इंपॉर्टेंट है मुल्ला रामू जी। इनका जन्म कहां पर हुआ? भोपाल में। केवल आपको एक चीज याद रखना है इनके बारे में कि इन्हें गुलाबी उर्दू का जनक बोला जाता है। ये गुलाबी उर्दू क्या है कि अगर बात करें उर्दू की तो वो किसी को हवा भी नहीं लगेगी अंटिल वो उर्दू अच्छे से नहीं जानता है। जैसे अगर हम बात करें यहां पर हिंदी की, तो अगर आप खतरनाक वाली हिंदी बोलते हो, बिल्कुल प्योर हिंदी, तो वो भी समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो उसी तरीके से जो उर्दू है ना वो जल्दी किसी से समझ में नहीं आएगी। पर मुल्ला रामू जी ने उर्दू में एक नई स्टाइल शुरू करते हैं, ठीक है। कौन? गुलाबी उर्दू। जैसे कव्वाली के जनक है, ठीक है, अमीर खुसरो, उसी तरीके से ये हैं गुलाबी उर्दू के, ठीक है। Madhya Pradesh Urdu academy is named after him. Madhya Pradesh में जो उर्दू अकेडमी है ना, 1979 में बनी थी, वो किसके नाम पे है? मुल्ला रामोजी के नाम पर है, ठीक है। तो इन्हें गुलाबी उर्दू का जनक भी बोलते हैं, फादर ऑफ गुलाबी उर्दू या इन्वेंटर बोलते हैं। दूसरा, एमपी में जो उर्दू एकेडमी है वो किसके नाम पर है? मुल्ला रामोजी के नाम पे है, ठीक है। अब इनकी रचनाएं बहुत इंपॉर्टेंट हैं और कई बार पेपर में डायरेक्टली पूछी गई हैं, ठीक है। कौन कौन सी हैं आइए देखते हैं। औरत जात, जिंदगी, लाठी और भैंस, शादी, जंग, गुलाबी उर्दू और गालिब आजम। अच्छे से पढ़ेंगे सभी लोग। कौन कौन सी हैं? औरत जात, जिंदगी, लाठी और भैंस, शादी, जंग, गुलाबी उर्दू और गालिब आजम, ठीक है। सभी लोग नोट करेंगे। चलिए फिर यहां तक अगर किसी का कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट हो, कोई प्रश्न हो। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहां से हमारा ये जो आज का टॉपिक था इंपॉर्टेंट लिटरेरी पर्सनालिटीज, ठीक है, वो कंप्लीट होता है। सो आई होप आप लोगों को आज का सेशन अच्छा लगा होगा। So thank you class and wish you all the best.